नमस्कार दोस्तों दोस्तों aajke video me hum जानने वाले हैं कि CT क्या होती है और ये कैसे work करती है और CT कितने टाइप्स की होती है जो हम इलेक्ट्रिकल पैनल और सबस्टेशन में यूज़ करते हैं। और जो CT होती है वो खुद ही करंट को मेज़र नहीं करती है, इसको मेज़र करने के लिए हम एमीटर का यूज़ करते हैं। तो CT का हम क्यों यूज़ करते हैं सबस्टेशन में या इलेक्ट्रिकल पैनल में, तो ये सारे डाउट आज हम क्लियर करने वाले हैं। तो जो भी दोस्त इसको समझना चाहते हैं तो वो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो सबसे पहले बात करें अगर CT की, तो CT का जो फुल फॉर्म होता है वो current transformer होता है और ये work करती है सेम हमारे transformer की तरह। और ये जो CT होती है वो एक स्टेप अप transformer की तरह कार्य करती है। तो ये किस प्रकार से work करती है इसके लिए हम आगे समझेंगे, उससे पहले इसके टाइप्स के बारे में समझ लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार की जो CT होती है वो इलेक्ट्रिकल पैनल में यूज़ की जाती है, इसमें स्क्वायर टाइप की भी CT होती है। और इसके बाद जो हमारी सबस्टेशन में CT यूज़ होती है वो देखिए इस प्रकार की CT होती है। ये वाली जो CT है वो हमारे सबस्टेशन में, बड़े-बड़े जो सबस्टेशन होते हैं उसमें यूज़ की जाती है। CT का यूज़ हम दो पॉइंट्स पर करते हैं, एक तो वोल्टेज जो कि फिक्स रहता है कि कितने वोल्टेज की लाइन पर हम इसको यूज़ कर रहे हैं, और दूसरा होता है हमारा ratio जो कि मेन होता है। ratio के आधार पर ही CT का सिलेक्शन किया जाता है कि कितने ratio की हमें CT को सिलेक्ट करना है। तो जो CT होती है उसमें जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उसमें सिर्फ दो ratio होते हैं हमारे, ये या तो बटा फाइव होती है या बटा वन होती है। लेकिन हमारी जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है उसमें हमारे ये बहुत सारे हो सकते हैं, ये ट्वेंटी भी हो सकता है, फिफ्टी भी हो सकता है, ट्वेंटी फाइव भी हो सकता है, हंड्रेड भी हो सकता है, थाउजेंड भी हो सकता है, ये कितना भी हो सकता है। तो इसको हम कैसे यूज़ करते हैं, तो मान लीजिए अगर हमारी जो CT है वो हंड्रेड बटा वन की है, तो अगर हम जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग है उसमें हंड्रेड एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, तो ये प्राइमरी जो सेकेंडरी वाइंडिंग है उसमें हमें सिर्फ एक एम्पियर शो करेगी।
अगर CT का ratio हंड्रेड बटा फाइव होता तो प्राइमरी में अगर हंड्रेड एम्पियर्स की करंट फ्लो हो रही होती तो सेकेंडरी में सिर्फ फाइव एम्पियर्स का करंट ही फ्लो होगा।
तो इसी प्रकार से ratio का चुनाव किया जाता है कि कितनी हैवी करंट को हमें कितने कम करंट में कन्वर्ट करना है, उसी प्रकार से इसकी ratio के आधार पर इसको यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब हम इसकी वर्किंग को समझ लेते हैं कि ये कैसे work करती है। तो देखिए हमने सबसे पहले ही बताया था कि ये CT है वो transformer की तरह ही काम करती है, जो कि फैराडे के म्यूचुअल इंडक्शन पर निर्भर करती है। और जो transformer होता है सेम उसी प्रकार से इसकी बाइंडिंग को भी किया जाता है। जिस प्रकार से सबसे पहले कोर्स को बनाया जाता है वो भी इसी प्रकार से कोर्स को बनाते हैं और उस पर हम बाइंडिंग को लपेटते हैं। तो CT की जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है उसमें ज़्यादा टर्न्स नहीं होते हैं, सिर्फ एक या दो टर्न्स होते हैं। लेकिन इसकी जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उसमें बहुत सारे टर्न्स को बनाया जाता है। तो इससे होता क्या है, अगर हमारा प्राइमरी में एक ही टर्न्स है तो जो वोल्टेज फ्लो हो रहा है, तो जो सेकेंडरी में हम जब बहुत सारे टर्न्स को कर देंगे तो वहाँ पर क्या होगा, जो हमारा वोल्टेज प्राइमरी में जो वोल्टेज है वो सेकेंडरी में वोल्टेज है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
तो अगर वोल्टेज ज़्यादा होगा तो जो हमारी करंट है वो कम होती जाएगी, जितने ज़्यादा वोल्टेज बढ़ेगा और जो करंट है वो कम होती जाएगी, क्योंकि transformer में जो पावर होती है वो हमारी फिक्स होती है, पावर सेम रहती है। तो अगर जितना हम टर्न्स को बढ़ाते जाएंगे तो जो वोल्टेज है आउटपुट में वो ज़्यादा बढ़ता जाएगा और करंट है वो कम होती जाएगी। तो CT के रेशो के हिसाब से ही इसमें टर्न्स को रखा जाता है। मान लीजिए हमने हंड्रेड रेशो वन की CT को बनाया है तो उसमें हमें क्या करना होगा, ज़्यादा टर्न्स को देना पड़ेगा। लेकिन अगर हमने हंड्रेड बटा फाइव की रेशो के आधार पर CT को बनाया है तो हमें उससे थोड़ा कम आउटपुट में जो सेकेंडरी बाइंडिंग है उसमें थोड़े कम टर्न्स को रखना होगा। तो उसके बाद जब हम इसको बाइंड कर देते हैं, फिर दूसरी जो हमारी आउटपुट निकलती है, जो सेकेंडरी की जो आउटपुट होती है, उसमें हम कनेक्ट करते हैं एमीटर को। तो इसके बाद जब CT लाइन से कनेक्ट होती है तो उसमें जो प्राइमरी में जो सप्लाई आती है, तो जो प्राइमरी बाइंडिंग है वो हमारी कोर में बाइंड है। तो जैसे ही उसमें सप्लाई आएगी तो उसमें जो बाइंडिंग है वो कोर है, उसमें एक मैग्नेटिक मोटिव फोर्स है वो जनरेट हो जाएगा। तो जो मैग्नेटिक मोटिव फोर्स होता है वो भी हमारे करंट की तरह बहने लगता है कोर्स में। तो जैसे ही हम प्राइमरी साइड से सप्लाई आएगी तो वो मैग्नेटिक मोटिव फोर्स है वो जनरेट होके हमारी पूरी कोर में घूमने लगेगा। तो कोर में जब घूमेगा तो दूसरी साइड हमने उसमें बाइंडिंग सेकेंडरी बाइंडिंग की है, तो वो सेकेंडरी बाइंडिंग में वोल्टेज करंट को जनरेट कर देगा। तो सेकेंडरी में हमने बहुत सारे टर्न्स को रखा है इसके, तो वो उसमें क्या होगा, वोल्टेज है वो हाई हो जाएगा और जो करंट है वो बहुत कम हो जाएगी। और उसके बाद सेकेंडरी में जोड़ा होगा हमारा एमीटर, तो जो भी करंट वहाँ से फ्लो होगी वो हमारे एमीटर में शो करेगी। तो इसके लिए एमीटर का यूज़ भी हमें उतने ही रेशो का करना चाहिए जितनी की हमारी CT है। जितनी रेशो की CT यूज़ होगी उतने रेशो का हमें एमीटर भी यूज़ करना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, जो भी हमारी CT कम करके करंट दिखा रही है तो जो हमारा एमीटर लगा हुआ है वो उतने परसेंट उसको ज़्यादा करके हमारा जो एक्चुअल करंट है वो उसमें शो करा देगा। तो इसी प्रकार से इसका यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें, और अगर आपके मन में कोई भी डाउट रह जाता है, कोई भी क्वेश्चन रहता है तो उसको कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर शेयर करें। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें इस प्रकार की, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।